देव के चरणों में सादर नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। गुरुदेव, जो प्रश्न मेरा है वो नितांत व्यक्तिगत प्रश्न है। यहाँ जो श्रावक श्राविका हैं उनका मुझे पूरा भान है, उनकी भावनाओं का भी पूरा भान है, और आपका जो तप है, हिमालय सा जो आपका तप है, उसका भी मुझे भान है। तो सभी क्षमा करेंगे, लेकिन मेरा जो प्रश्न है वो आपसे ही शायद उसका जवाब मिल सकता है, उत्तर मिल सकता है। मेरी शंका गुरुदेव ईश्वर के विषय में ही है। ईश्वर है या नहीं है? हम सब ऐसे ही चले जा रहे हैं, कोई नियंता है या नहीं है, या ये जो कुछ है जगत पूरा ये अपने आप ऐसा है? ये सवाल बार-बार दिमाग में आता है और कोई निश्चय की स्थिति में नहीं हूँ। मैंने आगम का अध्ययन कर लिया, मैंने पुराण का अध्ययन कर लिया, गीता बहुत सारा कंठस्थ किया वगैरह वगैरह, त्रिपिटक वो पढ़े मैंने, लेकिन इस सवाल का जवाब नहीं मिलता। प्रणाम।
आपने जिन जिन को पढ़ा वहाँ ईश्वर का आपको हल मिलेगा ही नहीं। आपको अपने होने पर विश्वास है
जी बिल्कुल।
तो बस जो आप हो वही ईश्वर है, उसके अतिरिक्त और कोई ईश्वर नहीं।
नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु।
हमें ईश्वर को कागज के पन्नों में खोजना है, हमें अपना समय व्यर्थ नहीं करना है। इंसान ही ईश्वर है, आत्मा ही परमात्मा है, हम खुद में परमात्मा है। और इस संसार को संचालित करने वाला कोई और ऐसा सर्वशक्तिमान ईश्वर नहीं जो हमें पुरस्कृत या दंडित करता हो, जिसके सहारे हमारा उत्थान और पतन पतन होता हो, जो हमारा संपोषण और संहार करता हो। ये सृष्टि स्वसंचालित है। हम बस हम में और ईश्वर में इतना ही अंतर है कि जिसने अपने सर्व गुणों को विकसित कर लिया, प्रकट कर लिया, विकारों का शमन कर लिया, वो ईश्वर हो गया, वो परमात्मा हो गया। और जिसके भीतर ये सारे विकार हैं वो अभी आत्मा है, वो एक जीव की तरह है। हम जीव से परमात्मा बने, आत्मा से परमात्मा बने, वो तभी संभव है जब हम अपने अंदर की बुराइयों और विकृतियों को दूर करें।